दिलकश दिलनशी सुभे रोशने बेहतरी बर्का के साथ रंग या किशाओं का हिस्म नया जमाना नहीं सुभोशा नया अंदाज नहीं तरह क्योंकि खुबसूरत है सिंदगे के लाओ बिस्मिल्ला रह्मान रहीं अससलाम अलेकूम नाजीन आपके उस डॉक्टर रुबाब आपको सिंदगे के रंग में एक बार फिर बहुत बहुत कुछामदीर कहती हूँ और उमीद करते हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक टाक होंगे खेरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे यह इन बिट्वीनी वेदर मदलता हुआ मौसम मैं एंजॉय कर रहे हूँ आप मेरी आवाज सोड़ी सी वे से वे गला बैट रहा है और नवेंबर में स्मोग भी अकसर आजाती है तो में कौन सी इशू आ रहे होते हैं कौन से प्राप्म्मों रहे होते हैं चाहिव सन के नहिंगा पूरा ये नोसट्रोट का शिस्टम है तो उसके ओपर इससना बाते करेंगे कुछ उस मौसम से पहले पहले कुछ उस दोरान की उसकी इतियात क्या होती है क्या नहीं होती है फैर ये सारी बाते हमारी कोशिश होती है कि हम आवेरनेस भी फिलाएं साथ साथ आप ल अपने मसल्स अपनी बोडी को कैसे टोनद अपर फिट रखिए रखे रखा जाए ये पुछना है रह्मान से चलिए रह्मान के बास से पास जाए ची अश्यां नहीं वालेकुम आससलाम, कैसे हैं आप? मैं एच्छी होँ, आप मैं आप, यह रहा है, यह रहा है, अपर जाए, अब था झाल यह रहा है? यह रहा है, जाए, आप तरह प्रॉपर प्रस्कार विए भर है? इस आज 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 आप में क्या बता लिटार है यास आज स्पेशली जो च्रेइनिंग है वैसे तो बॉडिवेट ट्रेनिंग हम करते है रिजिस्टेंग बैंड ट्रेनिंग अब एक वर्क आट उसके साथ होगा ठीक है प्रॉपर वामप टू डिफेंट टाइपस के हैं अगर बॉक्सिंग करनी है तो स्ट्रेट कर ले अधरवाइस आं स्ट्रेच कर ले क्लॉक वाइस इसके बाद फॉस्ट एक्सेसाइज हम करेंगे यह उब्लीक्स मसल्स के लिए जिसको लॉव हैंडल स्पीक इस बैक फ डिफ दैन साइड तांट जांट तर्टी रैप स्पीट से आराम से इसलिए कि आपको एंगल पता चल जे इसको वाइट गिरप में आपने करना है इस्टिफ करना है यह देन वान टू त्री फोर फार फार जिख थर्टी रैप्स और इसे ज्यादा भी आपने करने अगर तो फर्स थर्टी हो जाते हैं सेकंड सेट में आपने वन मिन टू मिनिट सापने करना है उसके बाद वन साइड इसके लिए भी आपने इसको पाउं में रखने है ग्रिप को थोड़ा सा शौट कर लें यह दोनों गे में बहुत अफेक्टिव ऐसे तो सारी अफेक्टिव है क्य त्री फॉर जितना आप डाउन जाएंगे उतनी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती जाएगे यह सेम लाइग यह ओके इसको वान टू त्री फॉर थर्टी तो फॉर्टी रैप्स आपने करने है और इसके बाद माइ फेवरेट एक्सरसाइज के लिए अब इसको कैसे करना है क्योंकि नॉर्मल आप कर चुके इसको आप बैक बिसा फिट करें ना जाँ जाँ दैन अ इसको अपने इसलोली परफार्म करें जतना अप इसको अपने परफेक्शन बढ़ती जाएग और रिजल्ट भी आपको मिलता जाएगा अगें मैं कर है तो गुटनिया बैंक कर लो इस तरह आपने बैक भी फिट करके हाथों में ग्रिप राखके यह करना है कि असलोली अपन जाएग माइफ एक्सेसर सबसे कंपल्सरी एक्सेसाइज उसके बाद करेंगे इसकी सपोर्ट से बहुत अच्छे और परफेक्शन बहुत ज्यादा है और रेपेटेशन भी ज्यादा हो जाती है ओके इसको आप यूँ पाउ में फिट करें देन अब जाए थर्टी रैप्स ब्रीथ इन अब ब्रीथ आउट अब आप ब्रीथ आउट एप्स वर्काउट में ब्रीथ सर्कुलेशन वेरी इंपॉर्टेंट यह निके जटके द दे दे के आपने करने वह उस तरह तो आप पांसो भी लगा लो कोई फाइदा नहीं यह अपने एक्सराइस कहर नहीं है इसी अवेलेबल नेक्स लेवल पर आपने जाना है यह आपको रिजिस्टेंस ट्रेनिंग चाहिए तो आप इसको लें परफेक्ट एक्सराइज है और वेरी एफेक्टिव हैं 110 परसंट गरेंटी के साथ और मुझे अपने फीडबैक भी देना है बताना भी है और सबसे जुरूरी बात दौाओं में हम सबको याद रखे और वापिस चलते हैं प्रोग्रम ब्लकुर बहुत शुक्रिया रह्मान बलके इस तरह से फित रखने की बहुत बात करें अभी शोस के बीगिनिंग में जनरल बात करें थी मेरे गले क्या वाज के साथ साथ कि जब मौसम बदलता है तो बहुत सारे चेंज़े आते हैं कुछ हमारी स्किन एड़ाप्ट कर रही होती है कुछ नहीं करती है कुछ हमारे अपने इंटरनल रिशु आरह कुछ बड़ी ईजी ली कुछ लोगो बिल्कुल फ़रगे नहीं पढ़ता हूर कुछ लोग होते हैं जो बड़े ससेप्टिव होते हैं जो कि इस मौसम को बैर नहीं कर पाते हैं यानि आप के इंदर डिफेंट काइंड चेंजिस बॉड़ी केंदर अकॉर्डिन तु तेंपरे जब स्पेशली नहाते वक्त तो उससे क्या होता है कि सकीन मेरी तो मिझे लगता है कि वैसे मेरी सकीन नॉर्मल है लेकिन हाथों में स्पेशली ड्राय हो जाती है बट अगर हम मैं उसको मौश्चराइज कर लूँ तो फेर अगर मैं जड़ा बाहर निकलती हूं तो वह गर् अगर वह लिस्ट देखें कि इस चेंज एक मौसम में कौन सी टोन टेक्श्चर रखने वालों को क्या क्या प्रॉब्लम दो रही है और क्या उनका क्यो हो रहा है मेडिकली भी देखेंगे आज हम और हम उसको आज घर में हबली भी देखेंगे कि घर में मौजूद तरीकों स सबसे पहले हमारी और आपकी फेवरिट नई अरपा हमारे साथ मौझूद हैं असलाम अलेकूम और आपको बहुत-बहुत खुशामदीर कहते हुं जिनकी करा गुष्ट है ना क्योंके चिए पर अपर बड़े परशान आते हैं पूछते हैं कहते हैं किया तो फिर निकाजन के लिए बात करते हैं तो medically भी उतना है important है कि आप किसी certified doctor के पास जा रहे हैं किसी के साथ जिससे भी deal कर रहे हैं अपने पास से या किसी का treatment डेकर same or treatment ना करें तो सही बात आप भी कर सकते हैं हमारे पास आज हमारे पैना पे मौझूद हैं consultant skin specialist Dr. Basit Ghafoor असलाम लेको तो आज हम बात करेंगे दोनों आसपेक्स हो खाली हम नहीं करेंगे बिल्के आप भी कॉल करेंगे और आप भी साथ-साथ अपने मसाइल डिसकस करेंगे और बात करेंगे इसे की साथ हम चलते हैं हमारे options किचन में तईबा वहाँ पर ready खड़ी हैं पूचते है तईबा का रहीं हाएं ऐसाथ-साथ तईब 3 टीक ठाक क्या पक राई आज mechanics COVID-19 तो Plan months लेकosa जांगे क्या भात थे कंड़्य principio वैसे याप की स्क्रियन पर आ रही है। तो मैंने सब खेले पहले लीना पैन के अंदर मैंने ऑउय्ल दालना तो उसके बाद मैंने लसन अद्रक का पेश डाल देना उसको अच्छी तरह भून लेना है फिर उसके बाद मैंने दही के अंदर यह सारे मसाले डाल देने मसाले मेरे पास मुझूद मैंने तरह उण टरह ड Arma डुषभा अच्छी और उसको अच्छी तरह उसको डाल देना चंछी तरह मैंने उसके ओपर रह को सम आख लकुरा यह जया नदैगा एक सच्छणाश टवरे डालती MALE इसको अच्छी तरह मेंने उसके उसके ऊपर बहून नहीं है तो उसका बोनना है मैं थोढ़ा दिर मैंने उसको दूपड पर लगा देन tit जब पानी खुशक होने लगे तो मैंने यहां पर विल्क और क्रीमें और साथ कोकोणट है जो जो क्रatu क्रश ह dura वे यह कोकोणट को मैंने क्रीम और के अंदर मिख्थ कर देना है और पिर उसको भी यएट करने है हांडी कर मैंने उसके अंदर एट कर देनी है हरा धनिया डालना है अधरक डाल देनी है और फिर मैं सामने आपके पेश करूंगी बहुत मज़े की शॉर्ट टाइम में आपकी हांडी तयार हो जाती है तो या आप घर में लाजमी ट्राइ कीजेगा option की तो इंशाला तरह आपको और पूछते हैं सबसे पहले तो नहीरा पाई बताईए कि वेदर चेंजिंग में कौन से common skin problems हैं जो लोगों को होते हैं यूजियल प्राफिम्स हाँ जी allergies जिसना से आजकल सबसे जो सब हर एक कोई यह वाला issue हो रहा है फ्लू नजला जुकाम और उसके बाद जो है वो स्कि जब मौसम चेंज होता था तो हमारे घर में जो है वो आमले का इस्तमाल बहुत बढ़ जाता था अच्छा सुबह नहार मूँ जब दात वगारा ब्रश करके किचन में जाना तो मदर ने सबसे पहले दो आमला और एक हडीरा गर रखी हुई होती थी कि पहले यह खाओगे त तो नाश्ता ने मिलेगा तो आमला और हडीर जो है यह तकरिबन महीना डेर महीना यह कोर्स करना होता था सबने और जैसे बरसाथ का मौसम शुरू होता था तो वो वालिद सहाब की ड्यूटी होती थी कि हमारे उठने से पहले उन्होंने यह नीम का ग्राइंड करके पानी पास नमक रखा था किचन वे जाने से पहले यह पकड़वादा था का अईव तो कड़वानी होता नेरा पार कैसे पी सकता है बच्चे कैसे पी ले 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 ने हो पीते थे हम लोग और वालिद का इतना डर होता था कि वह हम वापिस नीकार भी नी सकते तह नहीं तो एक पढ प्राबलम हो रही थी तो मेरी चोटी बेटी उठी है गई है अद्रक उसने ग्राइंड की है उसका पानी निकाला है हनी डाला है नीम गरम करके लाके उसने मुझे दिया ममा ये लो पकड़वाद पी तो मैंने वादा का पिये और विदिन टैन टू फिफटीन मिनट जो है तो मुझे सकून मिला और मैंने दिल से बेटी को इतनी दुआएं दी तो बात यह है कि हम इन चीजों को जो है ना वो हम एंटिबाटिक ले ले लेंगे हम कफ सीरप्स ले ले लेंगे ठीक है पेन किलर्स ले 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 जिसकी वज़ा से सकिन के उपर जो है फिए सारे इश करती है तो उसमें यह है कि कोशिश करें जब मौसम चेंज हो रहा हो ठीक है अपनी ब्यूटी से ज़्यादा अपनी हेल्थ के लिए आप थोड़ा सा कोईटर सो बलके उस मौसम चेंजिंग में इन तो हम लोग क्या करते हैं कि फूट्स पढ़े हुए हैं सबजियां पढ़ से आया हो जी मुझे लगता है कोई ना बाहिर तुम्हारे बाप ने दूसरी मार की हुई है जो अमने नमबर बनाने के लिए 15 से 20 मिनुट में जो है वो डिलिवरी दे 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 लिए तो लाइफस्टाइल जो है ना अरूबा हमारा जो लाइफस्टाइल है ना यह हम बहुत जो है जो सबसे पहले आप मैं एक्जापल मैठी हुआ पर फोड़ डॉक्टर हो के भी मैं अपना गला लेकर मैंठी हूं डॉक्त साब गरा खराब है और इस तरह की छीजों से और सकिन के हวाले से बाते बताती थी उनको छूट चोटके ओते थे अब इस्तेमाल करकर बड़ा मैफatge हो रहते थे और बड़ा अच्छा फियल करते थे भेसिकली स्किन जो है रिफ्लेक्शन होती हमारे एटिचूड का हमारी रोजमरा की रोटीन का हमारे अंदर जो डिजीजिज हैं यह इसका रिफ्लेक्शन होती अब जैसे मौसम चेंज हो रहा है एसी कुछ घरों में बंद हो गया है कुछ लोग अब राव को पंखानी चलाते लोगों का इस्तमाल कम हो गया है इससे हम थोड़ा साब ड्राइनस की तरफ फिर चल गए हैं तो हमारे हाथ कि बन काफी लोग ऐसे हैं काफी पेशन्स हैं जिनको एक्जीमा सुराइसे डेंडर इस तरह की प्राब्लम्स हैं उनको जो हाइस्ता इस्ता आज कलिए प्राब्लम्स कर सकते हैं आपके कोई स्केन के प्राब्लमु जह बदलके मौसम के प्राब्लम्स और हमारे साथ साह्थ हमारे मौशं पास और डुनों से बात कर सकते हैं तो एक चोटे से ब्रिक के बाद संद्धी के रंग में वेलकम बैक नाजडीन हम लोग आज बात करें बदलते हुए मौसम में स्किन के उपर जो प्राब्लम स्टार्ट होते हैं जाए स्टार्ट हो रहे हो चाहे अग्रवेट हो उनके बारे में बात करें आप भी हमें कॉल कर सकते हैं करके अपने प्राब्लम का स्टार्ट होता है अगर पहले से काम होता है इसमें जादा होता है क्या सिस्टम एक्जीमा इसको हम उर्दू में चंबल कहते हैं आम लोकों में जो रफजाद है चंबल मशूरा और इसकी इसमें कई किसमें होती है इसकी बड़ी कॉमन टाइप है उसको में टॉपिक डर्मा टाइटिस कहते हैं इसकी बड़ी कॉमन हैं लोगों के अंदर जो मरीज इसके हैं वो भी इसको समझते हैं और आजकल के मौसम में उनको कुछ कुछ प्राबलम आनी शुरू हो जाती है और उनकी पूरा एक टॉप के लिए जो एक्टॉपिक डर्मा टाइटिस के हमारे पेशन्स हैं इनको चाहिए कि आजकल पानी का इंटेक्स जादा करें और सबसे इंपॉर्टन बात ये कि मौस्चराइजर का इस्तमाल करें मौस्चराइजर अगर आप बजार से कोई अच्छी कमपनी ब्रैंड का लेन करें हर एक्जीमा का हर जंबल का पेशन्ट इसका इसका इस्तमाल कर सकता है तो अभी जो बदलते मौस्चराइजर के साथ उसको सकिन में जो प्रॉब्लम जाएंगी जो परिशानियों को सामना करना पड़ेगा वो काफी हद तक सिर्फ इन्ही के इस्तमाल से कम हो जाती है जो है कि उसके बाद वो चेंजिस इंटी सम काई डूम और डिजीज उसके बात कर से पर रहते हैं और उसके टोट का लेने से पहले मिसिस आपद भाद करी हैं जी asalama aleykum asalam aleykum mra alaikum asalaam कैसे हैं मिसिस आपद शो कैसा बहुत और क्या सवाल करना चाहिं आए बहुत से शोजार है, मैं ठीक ठाक हूँ, मैंने कुस्स निये करना था कि मेरे तो ब्लैक हैड बोलग बोल जाता है और दूसरा मेरे बालों में डेंडर्फ पोट है। ठीक है। और जो मेरा बेबी है, उसके भी वह बहुत बालों में तुछ नहीं आरे हैं। तो मैंने उसके अर्बालों के लिए भी पूछना था उसमें जो है जो मैडिसन जो है उसमें आप खाने में या लगाने में कई दफा जो है वो बिल्कुल भी अफाका नहीं हो रहा होता उसमें जो एक मेरा अपना मैंने परस्नली जिसको मैंने जो यूज करवाया है और बहुत अफेक्टिव है जिनको इस तरह के शूज आते हैं वो पानी के अंदर नीम गरम पानी जादा गरम पानी बी जो है वो इन चीजों को बढ़ाता है क्योंके ड्राइनेस जादा आ जाती है कोशिश करें के नहाने से पहले जैसे डॉक्ट साब ने ग्लैस्ट्रीन रोज वाटर का उसमें आलमेंड ओल भी जो है वो शामिल कर ले यानि कि जितनी ग्लैस्रीन की है उतनी आलमेंड ओल की और उतना ही उसमें रोज वाटर डाल के उसको अच्छी तरह ब्लैंड करके तो नहाने से पहले पूरी बॉड़ी के उपर उसको जो है वो बहुत ज़़दा अफाका होता है उसके बार जो है वो खारीश और पानी जो है वो निकलने लगता है खारीश कर करके उसके लिए सर्सो का तेल अगर टू टेबल स्पून आपने सर्सो का तेल लिया है जो स्राइसीस की जो प्र workplace है यह खऴप मौती है उसके बाद जैसे ये बालों में डेंडायोफ की जो है वो बात कर रही है नहाने के बाद आप ग्लैस्टीन लें कौटन में डिप करके आप अपनी रूट्स में जो है ग्लैस्टीन सिर्फ लगा लें पांसे दस मिनट के लिए लगे रहे पिस साधे पानी से उसको रिंस करते हैं उसके बाद अगर बहुत जादा ऐसे खारिश करने से गिर रही है बहुत जादा स्केल्स बन रही है तो उसके लिए जो है वो आप नहाने से पहले क्या करें थोड़ी सी ग्लैस्ट्रीन ले उसमें सपोस्ट टू टेबल स्पून ग्लैस्ट्रीन है वन टेबल स्पून उसमें जो है वो कैस्टरॉयल डाले और उसके अंदर थोड़ी सी आप जो है वो शूगर डालके यह आप एक स्क्रब बन जाएगा ये आप अपने बालों पे लगा के अराम राम से बड़ा जेंटल सा मसाज करें इससे पूरी जो एक डेड लेयर बनी हुई है ये डेड लेयर रिमूव हो जाएगी फिर आप जो है वो शैंपू करें और शैंपू के अंदर भी जितना शैंपू है उसमें ग्लैस्टिन डाले कहने का मतलब है कि शैंपू को आप माइल्ड कर ले ठीक है उसके साथ भी जो है वो बहुत ज़्यादा एक सकून रहता है क्योंके डेंडरफ की वज़ा से खारिश फिर बहुत होती है इचिंग बहुत होती है तो थोड़ा साथ अप अपने स्कैल्प को लुब्रीकेट रखेंगे मूसको मोस्ट्राइज रखेंगे अच्छा मोस्ली ये भी कॉंसेप्ट है कि जो कंडिशनर हम लोग यूज़ करते हैं ये भी मोस्ट्राइज है जबके कंडिशनर जो है ये बालों के लिए मैं समझती हूँ शैंपू से कही कि ज़्यादा खतरनाग साबित होता है आदी घंटे तक घंटे तक बाल उसे सॉफ्ट रहते हैं और उसके बाद आप देखें के बाल इस तरह से गुच्छों में जो है वो उतर रहे होते हैं क्यूंकि हम ऑईल को छोड़के हम कंडिशनर की तरफ चलेगे और डेली बेसिस पर जो हम शैंपू भी यूज कर रहे होते हैं उसमें सल्स जो कैमिकल है वो आपके बालों के आपके स्केल्प से मॉइस्टर को अंदर से जहाँ खेंच लेता है अच्छा अगर इसी के अंदर में डॉक साब आपसे आड करना चाहूंगी डेंडर अक्शली है क्या मेरे जिन में थोड़ा सा एक डिफरेंट कॉंसेट आ रहा है वट आई स्टडी वट आई रेड कि इस इन गुड कि हम उसको ओईल की लेयर से जो है वो गवर्ड रखें अच्छली डेंडर को हम अपनी मेडिकल टर्म में सेबरिक डिमाटाइटिस कहते हैं बेसिकली जो स्किन का टर्न ओवर है जो के नॉमली एकिस दिनों में हमारी स्किन का नीचली लेयर से उपरवाई लेयर में आती है यह थोड़ा से ज्यादा हो जाता है और यह इसको लाइफस्टाइल मौडिफिकेशन के साथ इसको हम काफी हता कंट्रोल रख सकते हैं अभी जैसे मिसेज आबित की कॉल आया और डेंडर के बारे में काफी कंसर्ण थी तो सबसे पहले बात यह जो जैस तरह पानी के मुतलिक सबने बात की है तो वो वाटर इंटेक को उन्दा होने का जो अबाइस बनती है, वो है कि हम बार बार गरम पानी से नहाते हैं, dit is something you know you have? लाज़मी चलाना है वो डेंडर्फ का बहुत बाइस बनती है आपने जब नहाना है तो जो जो हम सादा जबान में आम आदबी की जबाने कोसा बानी कहते हैं कि बर को जो नॉर्मल वाटर है उससे आप नहाएं उससे फिर आपकी डेंडर्फ कंट्रोल में रहती है और इसको आपने कोई नो कोई जैसे ऑलिव ऑल हो गया और इसके लाव मेडिकेटिड लोशन हैं जिसको आप जब साद पर लगाते हैं तो आपके डेंडर्फ जो है वो कंट्रोल में रहती है यह याद रखे के डेंडर्फ का 100% कोई ट्रीट्मेंट नहीं है अगर कोई यह कहता है तो बड़े बरेंड की जो शैंपूस मिलते हैं उसको हम तो नहीं मांते हम तो मेडिकेटिड जो शैंपूस हैं जो कि आप किसी बिडर्माटॉलिजिस से वो लखवा सकते हैं और आपको प्रयोशन करना चाहिए जो कि आपको प्रश्काइब कर देगा एडवाइस कर देगा तो सिरफ वो मिज़े टैस्टा संट मेरे जो दीविः जो एसे कि एसी के साथ से जो वीज़ हैं उनमें सहमेरे पास एक आप्र से बात कर एंगा राद का बात करिया अधरी यह सामलेक। अब आपके सियां और आप क्या बात करना जाएंगे यह जो पुर है नवोट टीक है और पेज मेरा पर जाता है और वैक्सिंग के वज़े से काफी ज्यादा दाग पंगे इसने फालर वाली में हाड़ वैक्स कर दीए और इसके वज़े से मेरा फेल साफी ज्यादा हराव हो गया वह अच्छा इन्होंने का हार्ट वैक्स की बड़ा से दाग पढ़ गया है और स्किन चाइच होगे सिर्फ माथा इंग अगले रहे हैं ओके थैंक्यू सो मुच आदिका कॉल करने के लिए हम और लाइव आपका प् इसको आप समझ लें दूसरे लफ़ों में बुरी तरह से वह आप डामिज कर लेते हैं उसके बाद आवर जैसे कहरे हैं हॉट वैक्स उसके ऊपर कर दी है ठीक है ब्लीच भी यह करती होंगी यह बेस लगाती होंगी तो जाहरी से बात है कि अपर उससे डामिज ही ओंगी त वंसनाम आपकी स्किन तो जो है ये बची रहनी चाहिए इसके लिए बहुत बैस्ट आइ दूद लें दूद दूद के अंदर कॉन फ्लॉर डालें उसमें और few drops उसमें Almond ऑौर डालें तो इसको मॉस्टराइजर के तोड़ पे या क्रीम के तोड़ पे फेस को वाश करने के लिए भी बहुत माइल्ड कोई भी जो है वो सोप ले यह जिस भी साबून से फेस वाश कर रहे हैं थोड़ा सा से घ्लेस्टेंज वाइड कर ले और कोई को या कोई सवाय कुषोरिए या कोई जो सोफ मांध है उसके सार्ज इसके सार्द छुप है फीस ओष करें तो हर वाषत अपने सकीन को थोड़ा सा जो यह मोस्टराइज रखे और कोई केमीकल जो है न उसको वाइप वैगस वह तो स्किन जो है, वो बहुत ज़्यदा सैंसिटिव हो जाती है। उसमें यह ऐ है कि अगर आप फीट में निकरें, बाहरें निकरें स्किन सैंसिटिव हो रही है तो उसके लिए Sun Rolling जो है और उसके बाद फिर वही बार बार बात आ जाती है कि माइल जो है वो कोई भी आप फेस वाश हो एरा कोई भी यूज करें उसके बाद दूद के अंदर हल्दी और आलमेंड आईल क्योंकि आप जो मौसम आ रहा है यह स्कीन को थोड़ा मॉस्टराइज करने का है थोड़ा सा दूद लें ठंडा दूद एक चुटकी उसमें हल्दी की डालें फ्यू ड्रॉप साल्वन डॉड़ाइड के और फ्यू ड्रॉपस उसमें ग्लैस निके डालें और कॉटन के साथ फेस को वाश करने के पाद पूरे फेस पे ची तरह से टैप करें यह यानि कि वह वाला हल्द वालेकुम्सलाम कैसी है आप और आपको शो कैसा लग रहा है अलहमदिल्ला चिक चाफ बहुत प्लाश है मैं लाइश हो दिग रही थी इसलिए मैंने का चिने डॉक्टर साब आए में मैं भी फादर उठा हूँ मैं भी कॉल कर लो जी जी पूछिए जी मैं यह पूछना चा यह तो नहीं आते हैं लेकिन कंगा करने के पाद बहुत वालु करते हैं अच्छा ठीक है सो डॉक्साब साब पूछना चाहती है ठीक है तैंक यू सो मच मैला पो कॉलिंग आप जवाब सुनने के लिए च्छो देख ते रही जी जी अच्छा इनसे पहले जो कॉलर थी वह इनको एक से दो दिन में रिलीफ मिल जाएगा अगर यह मुझे से बाद में राप्ता कर ले मैं उनको बता दूँगा बाकी जो आपकी दूसरी जो कॉलर है उनका क्वेस्चन है हेर लॉस से रिलेटेड है जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि अब हम सेबरिक उसका इस्तमाल करें पानीशानी अपधा प्याएएं उसके लावा फिर अपने बालों का खयाओ कह wonderful है कि सबसे एक इसी इंपॉ拌ादियों में रा हम इाम करते है और वह बालों कbei डिंजरेस हैं आप अपने बालों को हे राएज ना करें दूर्बालों पर कि एकिसIS की पेर का इस्तेमाल करें और फिर उसके अगर आपको फिर भी फर्क ना पड़े तो लाज़मी तौपे किसी स्किन स्पेशलिस से कंसर्ट करें क्योंकि ये सिर्फ नॉमल हेर लॉस नहीं हो सकता हो सकता अंदर को प्रॉब्लम भी हो क्योंकि वांस डिजीज है फॉल स्टार्ट हो जा हैं सिद्रा बात करें साम लेकों हां जी कैसा लग रहा है आपको शो और क्या सवाल करना चाहेंगी आपके अवाज इतनी क्लेर नहीं आरी आपने कहां के हस्बंड के चेहरे पर ब्लैक हैट्स बहुत जादा है ठीक है आपके बात मुझे एक्राइन होती है अपने प्लेक्शन भी बहुत बात रहा है उनके कोई मश्रा बता दे ठीक है ठीक है और कोई आप अब बता सके के काम को धूप के एक्सपोजर का का में क्या काम करते हैं खमाजी आती चीश वाजा के इस ते रिवेटे की एजा है पर बहुत दाने हैं चालेंज ठीक है तैंक यू सो मच पॉर कॉलिंग अब सिज्डा जी पहले आप आपसे बात कर लेते हैं जी जिसना से अपने अपने इस्बेंट की बात करें के ब्लैकर बहुत ज्यादा कंप्लेक्शन उनका जो है वह बहुत ज्यादा डाक है तो अगर ब्लैक हेड्स बहुत ज्यादा बने में जारी सी बात है जैंड्स है और चलें लेडिस का तो होता है के दो चार शे मिने बाद या मंतली जो है वह फेशल कर वा लेती हैं तो उसके लिए क्या करें जैसे वह शाम में घर आते हैं ठीक है वाइटमिन सी की जो टैबलेट है हम पानी में डालके जिसको लेते हैं और दो टैबलेटेट वो ले यह एक टैबलेट की यह लें जो सरदर्थे लिए ड्यस्प्रीन अप उसमें टीबल स्पुन ढालके जब वह बल्कुल मैल्टस ही हो جए उसको फेस-वाश करने के बाद काटन मीग्स करके उसको कॉटन के साथ फेस के उपर लगाना शुरू करें। वह पानी की की ओपर हरा जायगा। करें। और सब्सक्राइब भींजांतब चाहरे मसाच करते करते या भी मूवे वाम सब्सक्रेइब करें। पूद तो आइ ने थोड़ा-थोड़ा सब्सक्राइब। मसाच करते करते जो है वो स्किन से डेल लेर रिमूव होना शुरू हो जाएगी चार-पांच मिनिट के बाद थोड़ा-थोड़ा सा जो है वो पानी हातों पे लगाते जाए यानिके ड्राइड नहीं और फेस के उपर हलका हलका मसाच करते चले जाएंगे तो मैल की बटियां स आप उसको कह लें तो फिर लगा लें ताके स्किन ड्राइन और यह भी अगर यह करेंगे तो इनके आइस्ता-इस्ता जो है यह ब्लैक है रही होती है तो इसके अंदर आप अगर एकनी को ड्राय करने के लिए जो जेल्स इस तरह की क्रीम्स यहां वो चीज़े यूज तो बो भी कई दफा जो है वो आप उस तरह से केर नहीं अपनी की कर रहे होते क्योंके जारी सी बाता दूब में भी जाना है डस्त का है मट्ती है तो उसके लिए जो है वो कोशिश करें के एक तो पानी का जिससां से बार बार बात हो रही है वाटमिन सी का इस्तमाल जो है जब जादा करवाई और उसके बाद क्या करें नीम सोब बनाके रख लें चाहले यी क्या करें कि मुठी्ट भर्के जो है वह नीम में डाले और चम्मच छिलाते जाए वो सारा जब पानी खुश्योक हो जागा उसको वापिस आप टिक्की की फॉर्म में जाए वो किसी भी सांचे में डाल के अब जमा लिए डाल उसके साथ फेस को बात लेते हैं कि उसके पहले कॉलर वेट करें जी असलाम लेकुम वालेकु असलाम हंजी कौन बात करी हैं और क्या बात करना चाहते हैं मेरे पोर्ज ओपन होगे ठीक है जी उसमारे में प्लीज कुछ ऐसा बताएं मैं घरेली पुछ लाज करवास हो तूं डाक्र के पास जाएं तो वो इसनी हैवी दोईयां बताते हैं कि वो घरीब बंदा तो फोर् कि अच्छा बताएं में बहुत परिशान हूं कि इतने सुराफ कुछते जा रहे हैं कि ठीक है आप परिशान नहों मिसस जाहिए हमारा शो देखती रहे हैं अभी आपकी सवाल का जवाब हम देते हैं लेकिन हम आपर चाहने हैं एक चोटे से ब्रेक पे ब्रेक से वापस आत सिंदगी के रंग में वेल्कम बैक नाजरीन हम अभी कॉलर्स के जवाब जो के इंतजार करें होंगे ब्रेक पे हमारा के हम उनकी बात का जवाब दे डॉक्ट साब पहले हमारा शो देखती जिनके हजबन के चेहरे पर बहुत जारे ब्लैक हैट्स थे और उनके बेटे के फ हो रही है तो वो पिग्मेंटेशन के साथ निशानों के साथ जा रही है तो यह बड़ी कॉमन सी कम्प्लेइन है इसमें सबसे इंपॉर्टन बात ही है कि जब आपको एकनी हो चेहरे पर दाने बने हो आप खुद ही ना एजियूम करें कि ब्लैक हैट बन गया वाइट हैट बन गया मेरा ये बन गया और खुद ही उसका इलाज में शुरू करें अगर आपके दाना इंफेक्टिड हुआ और आपने उस पर गल्द किसम की क्रीमें लगाई हैं गल्द किसम का टोटका किया तो वो सकार बन सकता है वो निशान बन सकता और फिर जाना बहुत मुश्किल करना जरूरी है ताकि वो पिग्मेंटेशन ना कॉस करें और फिर उसके बाद जो कॉंपलेक्शन की उन्होंने बात की बेसिकलिए डबल टोनी की बात कर रही थी तो वो उसके लिए प्रॉपर क्रीम्स हैं मैडिकेशन हैं जिनको इस्तमाल करके फिर वो कॉंपलेक्शन को बेतर किया जा सकता है लेकिन कॉंपलेक्शन बेतर करने से पहले या पिग्मेंटेशन बेतर करने से पहले एक्नी का प्रॉपर रिजॉल्फ होना जरूरी है और उसी तरह अगर उनके बेटे की बात की जा है वैसे He is growing in the growing age teenage है जिस में आकरी नीज होती है तो वो दिखा लें किस तरह के निशान है पिंपल्स कह रही है निशान नहीं कह रही है पिंपल्स थे हाँ वो पिंपल्स भी दिखा लें जब बरसात का और यह वला मौसम जाता है आपको पता है बार बार आईल आ रहा है पसीना आ रहा है तो उसमें जो है यह प्राब्लम होती है उपन पोर्स की उसमें यह होता है कि बरसात में और जब पसीने का जो है वो मौसम है उसके अंदर क्या करें कि आप रोज वाटर लें स्पोर्स अगर आपने 50 ml रोज वाटर लिया है उसमें आप एक चुटकी जो है वो इसमें फट्री का पाउडर जो है वो डाल दें बिल्कुल एक पेंच छोटी सी पेंच वो डाल दें आप उसमें और उसको जो है वो आप उसमें हाफ टी स्पून आप लेस्टीन भी डाल सकत हैं तो उसमें ये है कि कोशिश करें कि जब किचन से फारी हुई है सादे पानी से फेस को वाश करके ठंडे पानी के चींटे जरूर डाल लिया करें उसके साथ भी जो है जो पोर्स है ये मिनिमाइज होते हैं उसके बाद मार्किट में अवेलेबल है बड़े अच्छे हरब प्रोडर्ग मास्क है जिसमें कूलिंग एफेक्ट है उसमें मैन्थॉल है काफूर है और मिनरल देंग वगार तो ये भी सिकिन को जाई है यह कूल डाउन करते हैं और पोर्स को मिनिमाइज करते हैं तो अन्धे छीब कुल हो ही ठंडे पानी पानी बेस्ट उसके लिए वो आप साथ डाल लेंगी तो साथ ये एक्नी को भी क्यूर करेगा और पेपर मिंट स्किन को ठंडा रखेगा वो भी जो पेपर मिंट है पेपर मिंट का ऑईल या पेपर मिंट का जो मास्क है उसको आप हलका सा क्रश करके पेपर मिंट के पतों को उसमें थोड़ा सा गंदूं काटा डाले या अंडे की जो है उसे फैदी डालके एक पैक सा बना ले तो वो भी आप फेस पे लगाएंगी इसके साथ भी पोर्स भी मिनिमाईज होते हैं और ऑईल भी उसके साथ कंट्रोल होता है कोशिश करें स्किन को ठंडा रखें बिल्कुल यह बहुत जरूरी है और जिस तरह भी आपा ने कहा कि हम आज की शो में जिसना स्टार्ट ही किया कि जैसे ही मौसम स्टार्ट होते हैं सबसे जरूरी है कि जुते मिसायल हो रहे हैं हमारे इम्यून सिस्टम की डेफिशेंसी या फिर है वीक होने की सिम्टम्स निशानिया है जिसमें सबसे पहले घरेलू टोटके ही है चोटी-चोटी चीज़ें जोड़ी सी हमत टेस्ट अपना डाउन करना पड़ता है लेकिन मौ ट्राय करना शूट करें तो आप जहां अपना इम्यून सिस्टम बूस्ट कर लेंगे बहुत से इशूस, बहुत से प्रावल्म्स, बहुत से परिशानियों से, बिमारियों से महफूज रख सकते हैं अपने आपको नाजरीन, हमारे शो का टाइम चुके खत्म हो चुका है और ऑप्शन में हमारा दिश आउट हो चुका है जितने फेस्बॉक मेस्जिस आया है, हम उन सब को आंसर करेंगे, बल्कि उन से रिलेटेट टॉपिक रखेंगे प्रॉपर, तो तो बहुत बहुत से जिदने लोगों को से इस्शूस हैं, इतने प्रॉब्म्स हैं, वो हम डिसकास करें जाने से पहले अगर मैं को मैसेज इस मौसम के हवाले से आप देना चाहें, पानी स्यदा से ज्यदा प्यपिए हैं, और स्किन को मौसम रखें, और आगे औरिंज का मौसम स्टार्ट हो रहा है, तो वाटमिन C का जो इंटेक है, बेस्ट डान, डॉक्स आपक्राइब आपक् रस हो गया, तो यह हैं छोटी-छोटी टेप्स जो के हमारे लिए बड़ी जरूरी होती है, अगर हम इनकी ख्याल कर लें, क्यार कर लें, अपने मामूल पर बना लें, तो प्रब्लम्स नहीं होती है, बढ़ती नहीं है, और आपको आगे प्रपर इलाज की तरफ नहीं जान झाल को आपको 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 मामूल पर चारब। झाल को भड़ती है, आपको आपको आपड़।